हाई, बहुत बार लोगों को ऐसे लगता है कि फोटलेटी स्पेशालिस्ट से तभी मिलना है जब आपको IVF की जरुत है और उनसे सिर्फ IVF के ही बारे में बात करनी है यह बहुत रांग कंसेप्ट है actually fertility specialist को क्यों मिलना है तो उनसे आपके fertility समझने के लिए आपको मिलना है तो आईए जानते हैं कि आपने कौन से टाइब के questions आपके fertility specialist से पूछने चाहिए Hi, मेरा नाम डॉक्टर मदुष्री कोठेकर है मैं एक fertility और IVF specialist हूँ और मैं Art Fidelity Clinic, Mumbai, यहां पर as a senior IVF consultant practice करती हूं और मैं यह YouTube channel चलाती हूं, जहां पर ऐसे ही छोटे-छोटे topics पे detail में explanation देने वाले videos में बनाती हूं तो अभी तक आपने मेरे channel को like नहीं किया है, subscribe नहीं किया है, तो don't delay, अभी subscribe का button दबा दीजिएगा So let's come to the five questions जो आपने fertility specialist से मिलने के बाद पूछने चाहिए तो पहला question है कि naturally pregnancy कैसे होता है आपके fertility specialist आपको physiology समझाएंगे natural pregnancy का uterus होता है, tubes होते है, ovaries होते है, sperm होते है और वो सब कैसे होता है, fertilization, embryo कैसे बलता है, implantation कैसे होता है, हर cycle में कितना chance होता है, वगरे वगरे, वो सब आपको detail में explain किया जाएगा ये क्यों ज़रूरी है, क्योंकि ये अधर आपको पता है, तो उसके बाद ही आप समझ सकते हों कि problem क्या है, क्या हो सकता है और कौनसा treatment आपको help कर सकता है, तो ये हो गया first question, अभी second question है कि अभी तक आप try कर रहे हो, लेकिन pregnancy नहीं हुआ, तो इसका reason क्या लगता है, based on history तो यहां पर exact reason देना हर बार possible नहीं होगा, हर बार हम exact reason को pinpoint नहीं कर सकते हैं, लेकिन possible reasons आपको समझा सकते हैं, कि ये हो सकता है, quality का problem हो सकता है, tubes का हो सकता है, sperms का हो सकता है, वगरे, वो सब आपको detail में समझाया जाएगा कुछ उसके लिए और कुछ diagnostic test भी होगे, तो वो भी advice किये जाएंगे, वो test क्यों कर रहे है, उससे हमें क्या समझेगा, क्या interpretation होगा, क्या help होगा, वो भी समझाया जाएगा थर्ड question आपको यह पूछना चाहिए कि आपकी fertility improve करने के लिए आपने आपकी lifestyle में क्या change करनी चाहिए तो इसमें lifestyle मतलब सब कुछ आ गया, diet, exercise, कोई bad habits हो, alcohol, smoking वगरे, वो सब उसमें आ जाएगा तो आपको basically आपका optimum weight है या नहीं, या कितना होना चाहिए, diet में आपने क्या-क्या changes करनी चाहिए, वो सब आपके fertility specialist आपको समझा देंगे fourth question आपने उनको ये पूछना चाहिए कि अगर आपको कोई fertility treatment करोगे, जैसे कि IUI है, IVF है, या किसी-किसी को laparoscopy, surgery, hysteroscopy, surgery advice किया चाहिए तो उसके बाद आपका pregnant होने का probability कितना रहेगा, तो treatment में क्या होगा exactly, उससे हम natural आप pregnant होगे थे, उसके अलावा हम क्या help कर रहे हैं उस treatment के जरीए आपको, और आपका pregnant होने का chance कितना improve हो रहा है, वो आपको समझाया जाएगा और fifth question, which should be the most important question, कि आप जहां पर treatment करवा रहे हो, उस clinic का, उस center का success rate, last month का, या last three months का, या last year का success rate, her treatment के लिए क्या था and based on that, you should decide कि आपको treatment करना है, नहीं करना है, कहां करना है, तो आज के लिए इतना ही, अगर आपको और कोई doubts है, तो आप मेंचे comments में पूछ सकते हो, या consultation के लिए आना है, तो clinic मोंबई में है, कुल और चे इंगुर में, और YouTube से आने वाले patients को हमेशा first consultation भी रहे हो, thank you. नहीं काल नहीं के लिए, घई रचミ доб María, कैसे ऑने रहे हो, रचसие इंगुर में, या चस्मी अए ग्त